आयोध्या में हर दिशाओं में तेजी से विकास कार्य हो रहे हैं इसी क्रम में आयोध्या में भव्वे और सुन्दर रेल्वे स्टेशन का भी निर्बान कारे चल रहा है इस रेल्वे स्टेशन बाहर से देखने में किसी आलिशान मंदिर से कम नहीं लगता लेकिन वहीं रेल्वे स्टेशन का आंत्रिक रोब किसी मल्टिप्लैक्स या मॉल से भी ज़्यादा खूपसूरत है यहां घूमने आए परियटोकों ने इस रेल्वे स्टेशन को देख कर बताया कि विदेश के बड़े-बड़े रेल्वे स्टेशन भी इस रेल्वे स्टेशन के आगे फेल होती नजर आ रहे हैं बिल्कुल दोनों चीज का स्वावेश है इसमें आधिरिक्ता भी है और पुराने इसके हिशाब से बना चीज वह भी बन रहा है मंदिर की आकरती बन रही है जैसे अपना हरदवार देखते हैं तो हरदवार भी इसी टाइप का बना हुआ है कि मंदिरों का शहर कहते हैं अरे दौर को लाइक अपना यह अधिया भी इसे ही है होग अच्छा लगा हुआ हर जगा आपको नोटिस बोट डिख जाएंगे कहां पर क्या आवेलिबल है किस तरह की बिल्कुल बिल्कुल ऑबिसली सब बहुत अच्छा बदा अच्छे टीट अनुभव रहा जाते रहते हैं हम सभी जगा बहुत अच्छा लगा बहुत बढ़िया अभी मंदिर का काम चल रहा है लेकिन जब बन जाएगा तो हम महसूस करें कि वो कितना विशाल और अनुभव उसका कितना अच्छा हुआ हुआ है रेलवे स्टेशन जो बनाये गया वो एकदम आधूनिक और धार्मिक तरीकसे बनाये हैं कैसा आपको अनुभव रहा है इसके बहुत अच्छा नुभव लग रहा है रेलवे स्टेशन देखके तो हम इस्पेशली हमें आने नहीं दे रहे थे थे अंदर मैंने एक बार जाके बच्चों को दिखाएंगे बहुत सुन्दर लग रहा है बिल्कुल ऐसा लग रहा है इसे बाहर के देश में हम हैं यहाँ पर यह रेल्वेस्टेशन बेहत खुपसूरत और आलोकिक है एलिवेटर, फूड कोट, लिफ्ट और इस्तमाल की तमाम सुविधाव से लेस यह रेल्वेस्टेशन किसी मौल से कम नहीं हैं तो यह कहना गलत नहीं होगा कि एक बहुती सुन्दर और भवे रेल्वेस्टेशन बनकर आयोधिया वासियों को एक नई सौकार देगा जिला अधिकारी आयोधिया नितेश कुमार ने बताया कि यह रेल्वेस्टेशन अभी फे उसके अनुसार मिलता जुलता हो और जो यहां की जो पारनिक्ता है उसको समेटता हुआ हो उसको संजोजता हुआ हो यह बहुत महत्रपूर्ण है इसलिए रेल्वे का जो आपको पुरा मंदिर के स्वरुप का लगेगा काफी बेहतर है उसमें पत्थरों का इस्तिमाल किया ग और भी उसको हम लोगों ने प्लैनिंग किया हुआ जैसा कि मैंने बताया कि उसके लिए भी लैंड हम लोगों ने गर्मेंट अस्टेट गर्मेंट ने दिया है रेल्वे को तो उसमें भी काम शुरू है, कॉनकोर्स भी बन रहा है तो काफी बड़े पैमाने पर यहां सधाल मंत्री नरेंद्र बोधी इसका उद्घाटन कर अयोध्या वास्यों को एक बड़ी सौकात देंगे